पुझालो फ्रेंड्स आज हमारे पास अभी स्कॉर्पियो एन आई है तो इस पर हम अभी जेन्वीन फॉग लागाएंगे जो कि महिंद्रा का OEM फॉग लाइंप आता है अब देख सकते हैं अभी इसका ऑरिजनल जो गाड़ी में लख्या जो आई थी वह भी हम लोगों ने रिमूफ कर दिया इसका जो बैजल था अब इसका जो है हम महिंद्रा का प्रॉपर जो पार्ट नंबर के साथ आता है औरीजनल फॉग लैंप दोनों साइट का विथ बैजल और जिनल महिंद्रा का जो बैजल आएगा फॉग लैंप आएगा वह हम गाड रिंग कनेक्शन हो चुक है और इसके साथ-साथ आप जो हेड्लेंप देख रहे हैं यह हेड्लांप पे हम लोगों ने दोनों इसका हाई बीम और लो बीम दोनों में हम लोगों ने अजूम का वान टॉन्टी वाट का एलेडी वी अल्रडी इंस्टॉल कर चुके हैं तो मैं देख सकते हैं कि अभी अल्रेडी इसका जो है इगनेशन में अभी हमारा ओन ओचुक है डियरल एंड अगर मैं इसको पार्किंग उन करता हूं तो हमारा फॉग लैंप ओन हो जा रहा है और अगर मैं अभी हेड्लेंप ओन कर रहा हूं तो अब जैसे कि आप देख सकते हैं अभी डिपर दोनों उफर का जल रहा है और यह हेड जल रहा है और अभी हेड टाइम है अप इसका थो देख सकते हैं अंधरे में इसका थो बहुत ही अच्छा रहने वाला है बिकाज अजुम ब्रैंड में एक्चुली दो साल का आपको रिप्लेस्मेंट गैरेंटी होता है इसका थो भी बहुत अच्छा होता है और जेन्मीन फॉगलाप इसलिए हम लोगा ने दिया है कोई आप्टर फॉगलांप यूज नहीं किया है ताकि इसमें आपका वारेंटी कोई भॉइड होने वाला चांस नहीं है और नहीं आपका मिंस कम्प्लेन आने का चांस इसमें जादा होता है इसलिए हम लोगा ने जो है इस पर ओरिजनल फॉगलांप यूज किया ताकि आपको कम्प्लेन का फेस ना करना पड़े लौस आपको जो है क्वालीटी का भी एस्वेरेंस रहें विदाउट एनी टेंपरेशन ओफ इस सिंगिल हुए थैंक्यू ते बठाए वैली ने रखी मकसित की आँदी गैंग कैली ने ते बूथा थानी कर देया नाम टैली ने